Ck catoon story.
तो वहाँ किसी योगी बाबा का सत्संग चल रहा होता है और हरीलाल योगी बाबा का सत्संग सुनने लगता है।
मनुष्य को अच्छे कर्म करने चाहिए और किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए। जो व्यक्ति किसी का भी जाने अनजाने में दिल दुखाता है तो वो पाप का भागी होता है और पापी व्यक्ति को ना तो इस लोक में और ना ही परलोक में सुख मिलता है और उसकी आत्मा इधर उधर भटकती रहती है और उस भटकती हुई आत्मा को ही हम भूत या चुड़ैल के नाम से जानते हैं। भूत और चुड़ैल हमें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते, क्योंकि वो तो खुद असंतुष्ट आत्मा होती हैं, जो केवल दूसरे व्यक्ति को अशांत ही करती हैं। भूत और चुड़ैल की कोई परछाई नहीं होती।
हरीलाल ने योगी बाबा का सत्संग बड़ा ध्यान लगाकर सुना और सत्संग खत्म होने के बाद वह घर की ओर चला गया।
अरे ओ भाग्यवान, लाला जी ने राशन का सामान भिजवाया या नहीं?
हाँ, वो खुद ही आए थे सामान देने।
चलो ठीक है, कम से कम कुछ दिन तक की तो शांति मिली।
अजी सुनते हो, हमारे पास इतनी संपत्ति है, हम कब तक ऐसे गरीबों की तरह जीते रहेंगे? हम यह घर बेच देते हैं, लाला जी इसकी अच्छी कीमत भी दिलवा देंगे। अपनी जरूरत के लिए हम कोई दूसरा घर ले लेंगे और बचे हुए पैसों से ऐश करेंगे।
अरे तुम पागल हो गई हो क्या? कोई जरूरत नहीं है इसकी।
सुमन हरीलाल की बात सुनकर चुप हो जाती है और कुछ नहीं बोलती। अगले दिन सुबह,
अरे ओ भाग्यवान, सुनती हो? देखो दिन निकल आया है। इतनी देर तक तो तुम कभी नहीं सोती, रोज तो तुम ही मुझे जगाती हो। तबीयत तो ठीक है तुम्हारी?
हरीलाल को सुमन की कोई आवाज नहीं आती तो वह सुमन के कमरे में जाकर सुमन को देखता है और पाता है कि सुमन मरी हुई पड़ी है।
हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरी सुमन मुझे छोड़कर नहीं जा सकती।
हरीलाल रो रो कर अपना बुरा हाल कर लेता है। हरीलाल के रोने की आवाज सुनकर लाला जी हरीलाल के घर आते हैं और उसकी इस दुख की घड़ी में उसे संभालते हैं और सुमन को गांव के पास में दफना देते हैं। हरीलाल अचानक हुई घटना से बहुत दुखी होता है। एक रात जब वह सो रहा होता है तब अचानक उसके घर में जोर-जोर से भयानक आवाजें आने लगती हैं। हरीलाल की जैसे ही नींद खुलती है तो उसके सामने एक चुड़ैल खड़ी होती है। हरीलाल बेहद डर जाता है और जोर-जोर से चिल्लाने लगता है।
अरे बचाओ, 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 कोई मुझे बचाओ। कौन हो तुम? तुम यहाँ क्या करने आई हो? क्या तुम मुझे मारने आई हो? अरे मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा?
मैं तुझे मारने आई हूँ हरीलाल।
मुझे माफ़ कर दे चुड़ैल, अगर मैंने तेरा कुछ बुरा किया हो तो तुम्हें जो चाहिए मैं तुम्हें दे दूँगा, मुझे छोड़ दो।
अच्छा जो मैं मांगूँगी तू दे देगा।
हाँ बताओ क्या चाहिए तुम्हें?
तो जा, तेरे पास घर में जितना भी धन रखा है, ले आ। मैं तेरा सारा धन ले जाऊँगी और तुझे तेरे धन के बदले में ज़िंदा छोड़ दूँगी।
हाँ रुको, मैं भी देता हूँ।
हरीलाल ने अपने घर के खुफिया दरवाजे से चुड़ैल को बहुत सारे गहने दे दिए और चुड़ैल सारे गहने लेकर चली गई। हरीलाल को गहने जाने का कोई दुख नहीं था।